कि अच्छी कृष्ण यह अच्छी कृष्ण यह अच्छी कृष्ण है इससे पहरे में नौ लिग्चर हो चुके हैं तो लग्चा टैन के अंदर में आपको बताने जा रहा हूं कि हम कुंडली से सकते हैं इस में बहुत सिंपल फंडर है इसका हुए जैसे यह अपकी कुंड़ी है जिसके बार हाँ का हुए है तो प्रहत पारशार पुरशास्त्रा जो की एक बिल्कुल अभीन आमरा है जो इसका इसकी की सहर जगे माननेता है यह साथवा भाव माता से दस्वा भाव ही ठाव होता है वैसे हैं अब इसमेंसिंपल है अगर आप की देखना है आप चाहते हैं कि आपके आपकी जो बेटे की बखू है उसका भाव या आपका तामाद है उसका पॉइक पाहते हैं ? तो बेटे की वाइफ हुआ, तो बेटे की वाइफ का मतलब हुआ कि यहां से साथ वाव, क्योंकि आपकी वाइफ का भाव है आप से साथ वाव, तो यहां से साथ वाव, यहां से साथ वाव, यहां से साथ वाव जैसे आदे, तो यहां आप, ग्यार वाव में, इसका मतलब हु के बारे में यानि अपनी बेटी की डाटर इला संग देख सकते हैं तो ये बाश शो करता है डाटर पे रिल्ला होती। कर दूसरा अगर आप देखना चाहते हैं ये दाहती बाँक्यां ये बेटी न है तो बींटी का हस्पेंट के संग माल कौंसा बाई हुआ ? बेटी का हस्बेंट के लिए यहां से सिक्स सेवंथ भाव हुआ बेटी का यह है बेटी का हस्बेंट का सेवंथ क्योंकि आप है और आप भी स्पॉंस भाव है तो यह सेवंथ भाव हुआ तो इसलिए यह दामाद का भाव हुई है तो इससे आप अगया लाव सकते हैं कि देखिए, यह हमारे दामाद का भाव है, यह हमारी बहु का भाव है, अब जैसे आप कोई आप से पूछता है कि आपके दादाजी का भाव क्या है, आपके दादाजी के बारे में कहां से देखें, तो आपके पिता का भाव यह वाला है पिता माना होता है हम से चार हो पिता से चार या यहां से आप उप्नी दादी का भाह भी देख सकते हैं यहां से देख सकते हैं मु blending कि चोटे वाले मामा आपके आपके और देखने मामा को कही वहारी माही करते हो ओंसा है तीस टालो हम से तीस टालो तो माता की चोटे बादर यह थे उसे याँ दो धिल जैसे याठ एली घ्राभब ओंसा हो तो माता का बड़ा भाय होते हैं हो एधिगा एक वाहें tellement देजають 10 ऐंगी कि यानि यहां से आपके बड़े मामा जी के बारे में वाहें और नोग में 4923 45 55 तो यहां आपे माणी की बारे माड़म चाहले चारगाती से वह अप पिता के चोके बहाः है यह बहा है तो पिता के च्वहाइ और कलिश्क बहा है तो बहु कि color the to आपको ध्यान लगना है कि ये भाव आपका है, ये भाव माता का है, ये पिता का है, ये आपकी स्पाउस का है, ये सभी को पता होता है, ये आपके चिल्डरन है, ये आपके छोड़े भाई रहे हैं, ये आपके बड़े भाई रहे हैं, तो इनके बेश पे आप सारी रिलेशन तो उस case में क्या है कि हां, आप किसी की माता के बारे में हैं, या आप अपनी खुल अपनी माता के बारे में कुछ जानना चाहते हैं, उसकी कुडली को देखना चाहते हैं, तो उसका simple जिदात हो जाहा है, जो कि भाव मंजरी में special group से कहा गया है, एसे cases में आप जिस भाग को study कुछ बिएहरई करना चाहते हैं, उस भाग को लगन बना लेजिए, suppose आप अपनी माता के बारे में study करना चाहते हैं, आपकी माता पास माता य grasp नहीं है, लेकिश भी akermाटी है, तो आपकी माता का भाग चोटा है, तो ये भाग जो है आपका यह आका लगन बना लेजिए इ मी ये आपका यहां पर ये आपका है आप initiated यहां पर उससे आ और नॉ ये आपके पाचे साथ आथ नो एस ओ Ahora को है अपने परोगा अब जुक्य होगह जाया अधर भाव करते हमाद हो गया धुछ आपकेOSH है यहां ku बच्चे यानि खुद आप हो जाएंगे, यह बजाएंगे माता के रोवरिट, तो कहने का मतलब यह है, कि आप एक ही भाव से, किसी की चीज़ से, आप पुरी कुंडली देख सकते हैं, आप अपने बड़े भाय बहन की कुंडली देख सकते हैं, अपनी ही कुंडली से, आप चोटे बहन की कुंडली से देख सकते हैं, तो यह एक सिंपल सिद्धान है, कि जिस भाव की भी आपको स्टड़ी करनी हो, उस भाव को आप लगन बना लेजिए, अब फिर उससे दूसरा उसका धन होगा, उससे तीसरा उसका प्राक्रम होगा, एंड सोन, इस तरह से ओचलत कुंडली से दूसरा उससका टती है, कि हुखत हैं, कि फिर उससरा उससे दाहरी के भी करना बना लेजिए?